प्राचीन काल में भारत में इतिहास लिखने की प्रथा नहीं थी। जो कुछ था वो सब नालंदा विश्वविद्यालय में फूंक दिया गया। इतिहास की परतें खोलने के लिए खुदाई की गई। प्राप्त अवशेषों को एकत्रित किया गया। भारत के पुरातन इतिहास की प्रमाणिक जानकारी भिन्न भिन्न कालों में चीन से आए भ्रमणकारी यात्रियों द्वारा लिखी गई पुस्तकों से होती है। 2009 से अब तक हिस्ट्री आफ फर्रुखाबाद, अब glimpses on history में खुदाई में प्राप्त बौद्धकालीन अवशेषों पर प्रकाश डाला है। इन अवशेषों से उस समय की शासन व्यवस्था आदि का पता चलता है। चीनी यात्री ह्वेनसांग ने अपनी मोटोलो मथुरा यात्रा का विवरण दिया है, जिसमें उसके अनुसार यहाँ 20 संघाराम हैं, जिनमें 2000 से भी ज्यादा भिक्षु रहते हैं। यहाँ पांच देव मंदिर भी हैं। सम्राट अशोक ने जिन तीन स्तूपों का निर्माण करवाया था, यहाँ पर वो आज भी मौजूद है। 606 से 647 में ह्वेनसांग राजा हर्षवर्धन के अतिथि के रूप में कन्नौज आए थे। अपने भ्रमण में उसने कन्नौज में राजा हर्ष के शासन की तारीफ में काफी कुछ लिखा है। परिषद के बाद ह्वेनसांग कान्याकुब्जा कन्नौज से लगभग 30 किलोमीटर की यात्रा कर बांगरमऊ में नेवल नामक स्थान पर पहुंचा था, जहां उसने वो स्तूप देखा जहां बुद्ध ने पुरातात्विक गांव भगवंतपुर और खंबाहोली दोनों स्थलों पर उपदेश दिया था। ह्वेनसांग के अनुसार ये स्थल बुद्ध के पवित्र पदचिन्ह है। एक दूसरा टीला है जिसे निवारिया कहा जाता है। ह्वेनसांग के अनुसार टीला प्राचीन बड़े आकार की ईंटें से निर्मित था। निवारिया टीले की ढलान पर पुराना परित्यक्त कुआं था जो अष्टकोणीय वेलहेड और गोलाकार था। ह्वेनसांग अपनी यात्रा के दौरान इलाहाबाद भी गया था। अपनी पुस्तक में उसने इलाहाबाद में संगम नदियों का जिक्र किया है। कुंभ मेले का सविस्तार विवरण दिया है। राजा हर्ष यहाँ आते थे, जरूरतमंदों को अपना सारा खजाना व कपड़े बांटते थे। वाराणसी भ्रमण में ह्वेनसांग ने महेश्वर देव मंदिर का जिक्र किया है। यहाँ पर 20 देव मंदिर भी है और मंदिरों के पास विशाल विशाल वृक्षों की छाया बहुत अच्छी है। स्पष्ट है वो बाबा विश्वनाथ मंदिर की बात कर रहा है। चीनी यात्री ह्वेनसांग ने अपनी यात्रा के विवरण में ayodhya का नाम ओयुटो लिखा है। यहाँ सौ संघाराम हैं जिनमें तीन हजार से भी अधिक भिक्षु निवास करते हैं। दस मंदिर हैं। यहाँ एक प्राचीन संघाराम है जिसमें आचार्य वसुबंधन ने कई बौद्ध ग्रंथों की रचना करके कई वर्षों तक कठिन परिश्रम किया। नगर के उत्तर की ओर 40 किलोमीटर दूर नदी के किनारे एक विशाल संघाराम है, जिसके अंदर सम्राट अशोक का बनवाया एक स्तूप है जो बहुत सुंदर है। इसी संघाराम में भगवान बुद्ध एक वर्ष तक रुके थे। इस काल में मैंने अभी तक अपने देश भारत व अन्य जिन देशों पर पोस्ट डाली है, सभी जगह बौद्ध अवशेष बहुल मात्रा में पाए गए हैं।
आज के संदर्भ में कहा जाए तो ह्वेनसांग के अनुसार हर्ष के समय विश्वनाथ मंदिर अर्थात महेश्वर मंदिर था। ayodhya में बौद्ध स्तूप थे। दस मंदिरों की बात भी की गई है, लेकिन राम नाम से मंदिर का नाम नहीं लिखा है। मथुरा में भी मंदिरों का जिक्र है। ये मोहम्मदन काल के उदय का समय है। स्पष्टतः कहीं भी किसी मस्जिद आदि का कोई जिक्र नहीं है। शायद भविष्य में मंदिरों को तोड़ मस्जिद निर्माण हुआ हो। अगली पोस्ट में हम अल बेरूनी द्वारा इस विषय पर क्या लिखा गया है देखेंगे।